हलो एवर्बड़ी विल्कम टो बैक माई यूटूब चला तो गाईज आसक इस वीडियो में स्वागत है आप सबीको और आसक इस वीडियो में हम लेक्टर के आगे हैं को वारले स्माइब वायर वाले माईक से जब हम वीडियो को सूट करते थे तो काफी प्रोबलम को फेच करना पड़ता था तो जब हम व्लॉगिंग बनाते हैं तो फोन को उपर कीमयर RIGHT दॉछ जाता है। और हमारा टाइम भी वेस्ट वाजबाता है तो काफी इसमें प्रॉब्लम को फेस करने पड़ता है नंबर टू आप कहीं एसे बीडियो को सूट नहीं कर सकते हैं इस माइक को लगा करके एक जगह सांथ हो करके अगर आप वेडियो को बनाते हैं इसके लिए तो ठीक है लेकिन फिर भी कभी कभी कोड ऐसे वेगरा करने से हिल जाता है इसके जिए से रिकॉर्डिंग नहीं हो पाता है तो आज मैंने इसी प्रॉबलम को फेस करते हो गए मैंने एक वारलेस माइक को मंगाया हूं जो आपके सामने आज इससे हम अन्बॉक्सिंग करेंगे और wireless mic और wire mic में काफी difference होते है वाज भी काफी इसका अलग होता है quality भी काफी अलग होता है आप भी से की speed के range तक आप को वाज को record कर सकते हैं और standard जगा पे भी आप इसे अच्छे से record कर सकते हैं जो रही बात अब mic के बारे में तो just अभी हम unboxing करेंगे यह जो mic wireless mic है तो wireless mic में काफी responsible battery chargeable मिलता है C type का इसके अंदर OTG मिलता है जो आप C type को जो phone उसमें आप लगा करके use कर सकते हैं और B type का iPhone का कुछ ऐसा OTG मिलता है जिससे आप उसको भी लगा करके आप use कर सकते हैं तो just अब लोग के बीच अभी हम wireless mic का अभी unboxing करेंगे और दिखाएंगे कितने price में मिला cheap and based mic है और आप last टक वीडियो दिखने के बाद खुद कहोगे कि mic cheap and based है तो चली just अभी से हम start करते हैं unboxing के लिए तो guys यह रहा मेरे पास wireless mic और यह मेरे पास अभी deliver हो गया है और just इसके हम अभी unboxing करेंगे तो इसके कुछ function के बारे हम बता दे रहा हूँ सबसे पहले number brand इसके कोई brand नहीं है कोई branded company का है नहीं यह general company का है और missus से तो आते ही रहता है कोई branded company के मिलता है नहीं नमबर दूसरी quality तो quality number one दिखा रहा है color तो black color का है just इसको अभी open करते हैं और दिखाते हैं इसके अंदर सही है या नहीं तो मैंने कुछ समय पहले इसको open किया था कुछ से देखने के लिए तो कुछ-कुछ open है और कुछ-कुछ अभी बाकी है तो अभी just इसको अभी open कर लेते हैं इसके अंदर में यह मिल जाता है यह पुरए एक डबबा है और के 8 कुछ करके ऐसा दिखाता है model भी करता है या कुछ भी ना तो समध में नहीं आता है और only for Chinese वासा में आप लिग देता है और इसमें दिखा हुआ वारलेस microphone तो अब हम इसको open करेंगे इसमें बहुत सार ऐसा function दिया हुआ है जो यहां पर कुछ आपको दिखने के लिए मिल जाता है नंबर वान function है यहां पर live show आप इस माइक से live show कर सकते हैं इंट्रिव्यू ले सकते हैं और blog source video एक channel एनी बतले वीडियो पर यहां पर record कर सकते हैं इस माइक के द्वारा तो अभी हम इसको open करते हैं open करने के लिए यहां पर क्या करना है कुछ SF function है जो मैं अभी बता दे रहा हूं are plug and play इसमें सबसे पहले play करने से पहले क्या है कि mobile में OTG-Cable जो mobile में connect करना हुता ौइन ओपन कर देना होता और वह connect हो USA power button होता उसको open करना होता प्रेज करें कि उसका रीब 2-3 से कंड मोबन हो जाता है और उसे mobile का को open कर देना होता है। उसके बाद इसका रेंज है मैंने बताया निक्ता इन होना चाहिए 20 मेट्र 20 मेटर रिकॉर्ड करना कि इसके छमता है 20 मेटर तक कि दूरी तक कि यह स्सक्राइब करने होना चाहिए और recording क्लीर होगा है यह बहुत सेस्वाज को record कर पाता है अभी हम open करते हैं open करने के लिए हमें इस तरीके से यहां से यहां से अभी open कर लेंगे इसके अंदर में जो यह scene दिखा रहा है बस यह main face इसका और इसके अंदर कुछ भी नहीं है यह डबा है यह होगा main face अब यहां पर देखने क्या मिलेगा एक mic है जो caller में लग जाएगा और एक cable है मतलब OTG है OTG device है मतलब sensor device तो एक लग जाएगा phone में तो just इसको हम अभी यहां से यहां से निकाल लेते हैं यह हमारा हो गया जो mobile phone में जो connect होता है ठीक है और just इसको भी यहां पर रख लेते हैं और यह जो हमारा हो आईफोन में मिल जाता है लगाने के लिए ठीक है दो हो गया अब यहां पर मैं यह दोनों को दिखाऊं connect करने के लिए अगर हमारे पास type c का phone नहीं है आईफोन का phone है तो B type को कैसे connect करेंगे तो OTG का ही cable C type हम B type में इस तरह से connect कर देंगे और इससे हम mobile में connect करेंगे तो connect हो जाएगा ठीक है यह हो गया हमारा recording जो मतलब record करेगा जो हमारे कॉलर पर लगेगा तो यह यहां पर इस तरीके से लग जाएगा जो मैं अभी जैस्ट आप सब के बीच record भी करके दिखाऊंगा और इसके रहे यहां पर यह पावर बटम जो करीब मतलब भी charging पीन है जो इसे आप इसे चार्ज कर सकते हैं यह हो गया और यहां पर एक क्लिप दिया होगा है इसके अंदर मिल जाता है कि यहां पर कुछ एक छोटा सा कैप इसे भी रख लेते हैं और उसके बाद यहां पर निकालते हैं एक फ्रेम मिलता है फ्रेम जिसमें माइक को अच्छे से फीड करके रखावा होता है इसके बाद कुछ ऐसे रीड करने के लिए आप बुक मिल जाते हैं जो बहुत कापी लंबा है जिससे आप देखने के ल separation कजिना बाद क्रशियेख सकते हैं कि इसको कैसे connect कियाक को कि आ एक करना सकते हैं उसके बाद बच-अब है क्षोटव दिकाने बाकी है इस डिवाइस को मैंने निकाल लिया अब लिए इसके नंदर कुछ भी नहीं सो डेटा के रहा यह रहाँ data cable type C का data cable है जो डिवाइस को चार्ज करने के लिए दिया हुआ है तो इससे आप चार्ज करना होगा और उसके बाद आप device को फिर चर्ज करने के दिख़ाइंगे उसके बाद इसके चार्ज करके रखेंगे उसके पाइस जो सब को दिखा करकिए आप सब की बीच वीडियो को फानल करेंगे तूग करेंगे अब मेरे पास रहे हो डू सिर्फ यह सी डिवाइस जो मोबायल में evento कर जाएंगे तो अब हम इसे caller में connect करेंगे, caller में हाँ पे connect हो गया है और यह रही device जो फोन में connect करना है, तो just अभी जा करके connect करते हैं और फिर उसका recording करके दिखाता हूं कि कैसा record हो रहा है, guys लोग मैंने बोया की माइक जो था मैंने निकाल के रख लिया, अपने हाथ हो में, मतलब अपने caller में device को connect कर लिया है, अब देख सकते हैं हमारा जो idea quality कितना दूल्ड दे रहा है, अगर इसको दूर रखते हैं तो थोड़ा सा, idea quality होगा थोड़ा सा week आएगा, देकि जैसे इसको नजदीक रखेंगे, idea quality बहुत ही waste आएगा, तो ज्यादर नजदीक इसको रखना नहीं है, यह caller में लगाना है, तो just अभी इसको हम caller में लगा लेते हैं, क्योंकि मैं lag भी करके दिखा रहा हूँ, फिर भी हमारा distance जो अच्छा बन रहा है, और काफी recording भी अच्छा हो रहा है, मतलब कोई दिकत नहीं है, तो अब से ऐसा लगना है कि हमें wireless mic से recording करना बिट रहेगा, क् अब इसको हम अभी charging करके दिखाएंगे कि कैसा charging होता है, कैसे connect होता है, फूल होता है, तो कैसा दिखाता है, पूरे हम इस little को दिखाने वाले है अभी इस वीडियो में, तो अभी तक मार चनल पर नहीं होते हैं, चनल पर स्ब्सक्राइब कर देना है, और उससे भी ज़्या और इसको हम अभी में सप्लाइ में connect करेंगे, और नहां से plug open कर देंगे, हमारा light आ गया है, और इससे अब हम charging करेंगे, टाइब सी जो है, इसमें दो तरीके के दिया होगा, जो यह इस तरह का सफिस देखता है, यह सजी फिस होता है, और आपको यहां पैसे connect करना होता है, अब देखते है, connect करने के बाद यह बंद देता है, यह चालूं ही रहता है, वान, टू, ट्री, गैस चार्ज में डिवाइस को लगाने के बाद ना, बंद हो गया डिवाइस, ओनली फोर चार्जिंग हो रहा है, डिवाइस वर्क नहीं कर रहा है, तो इसको जासे यह वर्क आ या नहीं आ रहा है? कि आप लोग की बाद विस से नहीं दिखाऊंगा तो फिर किसके बिस में दिखाऊंगा? वैस्थ भी आपलोग जदा ज़्धा सवालीरी करते हों कि इस यह बंद माइच्नाद वान यह होता है that our like, we即 च्डू आ तो जjoret बंद ने बाद नियखांग आप देख सकते हैं वाज कैसा आ रहा है इस तरीके से फादर पर फीट करने आता हुथ जिसके मैंने कि आज किस वीडियो पर डीटेल में बता दिया कैसे कनेक्ट करना है कैसे इसको चार्जिंग में लगाना है पूर्ट डीटेल मिसलिए मैंने बता है तकि आप लोग की कोई और आज की वीडियो बसे ही तक और नेट वीडियो मिलते हैं कुछ और मॉक्सिंग के साथ तैंक्यू